किए सब लोग यहां पर देखो क्या बता रहे हैं तो कल अम लुग क्या पर रहे थैं है हुअब है Mi North मेंने आपको बताया था कि हम लोग जब क्लास टेंट में थे तो क्या करते थे ना प्रीस्जम में देते थे बात मत कीजिये बात को सुनो नहीं तो फिर जा सकते एक लास से बाहर सुनिए तो क्या करना हम लोग जब क्लास 10 में थे तो क्या करते थे प्रिज्म ले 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 थे और हम लोग क्या करते थे उस प्रिज्म से ना वाइट लाइट को पास कराते थे तो जब वाइट लाइट जब प्रिजम से पास करता था तो यह वाइट लाइट जो है ना सेवन कलड में तूट जाता था तो विबग्योर बनके तयार होता था बनता था ना क्या बनता था गलत लिखा गया तो बन करके तहीं क्या तयार होता था बोलिए विपग्योर बन के तयार होता था होता था कि नहीं होता था जब हम लोग वाइट लाइट को प्रिज्म से पास कराते थे तो प्रिज्म से पास करने के बाद वाइट लाइट सेवन कलर के कंपोनेंट में तूट जाता था जिस फ पर उप्टेन करते थे मतलब लाइट इस्प्लिट किया लेकिन겠지만 और इक बास बताओ लाइट एक तरीकल्य प्यव्तसी वह है यह सब्सक्राओर यह सब्सक्राइब और इस चोटना था मिलए लाइट तो एक तरह केका Electromagnetic Wave है तो अब चलो अब इसी को यहाँ पर इस Experiment को ज़रा Modify करते है तो अब देखो Hydrogen Spectrum बना कैसे ज़रा इसके बारे में हम लोग देख लेते है Actually Hydrogen Spectrum का जो कहानी है न वो 1900 सैंचूरी से पहले का ही है और जब Rutherford का Model आया था तो वो Hydrogen Spectrum को न एकस्प्लेन नहीं कर पाया हम आपको समझाते है Hydrogen Spectrum तो Light का Spectrum क्या हो गया समझ में आ गया वो जो 7 Color के Light को जो Screen पर Optane करते है उसी को Spectrum करते है अब जो Hydrogen Spectrum क्या होगा तो इसको दरा समझो क्या करना है हम लोग को न एक container में या किसी भी apparatus में Hydrogen Gas को Fill कर देना है हम लोग Hydrogen Gas को क्या कर लिए फिल कर लिए समझ में आया और अब क्या करना है Continuously इस Hydrogen को न हमको Energy देना है किसी भी form में किसी भी form में हमको Hydrogen को क्या देना बोलो तो लगतार हम किसको एनर्जी दे रहे हैं बोलिए हाइड्रोजन को एनर्जी दे रहे है ना लगतार एनर्जी दे रहे दे रहे दे रहे दे रहे फिर क्या तुम करो हाइड्रोजन को एनर्जी देना बंद कर दो अब एक ऐसा टाइम आएगा जब तुम हाइडोजन को एनरजी देना बंध कर दोगे तो क्या होगा कि इसमें से एक radiation बाहर निकलेगा इसमें से क्या बाहर निकलेगा बूलिए इसमें से radiation बाहर निकलेगा किस फॉर्म में तो फिर ये भी radiation जो है ना अलग-अलग component में तूट जाएगा तो वो कहलाएगा इस wave का dispersion और उस तूटे वे portion को जब screen पे opt-in करेंगे तो उसी को बोलेंगे क्या hydrogen spectrum मेरा बात नहीं समझे तो सबसे पहले क्या होगा सबसे पहले dispersion होगा और फिर dispersion के बाद फिर क्या बनेगा बोलिए तो पहले क्या करना hydrogen लेना है hydrogen को क्या करना है energy देना है उसके बाद hydrogen में से क्या निकलेगा EMW निकलेगा EMW electromagnetic wave उस electromagnetic wave वो कहां से पास कराना है तो वो wave अलग अलग components में क्या होगा तूट जाएगा और वो तूटा हुआ wave को जब screen पे opt-in करेंगे तो उसको क्या बोलेंगे hydrogen spectrum बोलेंगे समझ माया तो light को जब हम लोग prism से पास किये थे लाइट 7 कलड़ में तूट गया था जिसको विवग्योर बोले थे तो उसी तरह यह जो electromagnetic wave जो hydrogen से निकल रहा है इसको जब तुम prism से पास करोगे ना तो तूटेगा लाइमन में, बालमर में, पास्चन में, ब्रैकेट में हम सारा चीज़ आपको लिखाएंगे तो hydrogen spectrum कैसे बना ये बास समझ में आया लेकिन hydrogen spectrum एक चीज़ बता अब यहाँ पर एक सवाल आता है कि आखिर hydrogen spectrum बनता क्यों है hydrogen को energy देने से इसमें से electromagnetic wave बहर आता क्यों है यह इसमें से wave निकलने के पीछे का क्या कारण बहुत आसान तरीका समझाते है वह बोले क्या पहले तो यह बताओ हम लोग किसी भी iron dot को अगर suppose that कि यह कोई iron dot है और किसी iron dot को जब हम लोग heat करते तो पहले वह क्या होता है rate होता है तो हमको एक बात बताओ iron dot को heat करने पर rate क्यों होता है उसमें रेट करण की light क्यों निकलती है तो नील बुर बोले कि आकि देखिए यह बहुत आसान चीज है किसी भी rod को गरम करने पर उसमें से light क्यों निकलती है उसके पिछे कारण है जब आप rod को लगातार heat कर रहे हो तो electron सही नेचर कर नहीं होता है अचलि बताइंगा हर orbit का energy क्या होता αυτा हर अर्विट का energy क्या होता है या से पहले वाले unit का इनर्विट केमर माइनस 13.6 किसटना है electrone वॉल्ट से 2 देख़े होता हुए pac-3.4 निकाले उनख का energyが पता चलेगा फिर तीसरे वाले का तो हर orbit का energy level क्या है, हर orbit का energy fix है, समझ माय है मेरी बात, हर orbit का energy fix है, तो पहले वाले orbit पे suppose that कोई electron revolve कर रहा था, तो हम atom को क्या किये, energy दिए, क्या, जी, actually energy, तो अब actually में हम किसी atom को energy दिए, तो एक एक atom में energy नहीं जाता है, energy सबसे पहले किसके पास जाएगा, electron के पास, किसी स सहाब के पास नहीं जाएगा गूस का पैसा पहले किसके पास जाएगा उसके कलर के पास समझ रहे है मरी बात तो सबसे पहले इनर्जी किसके पास जाता है बुलिए अब एलेक्ट्रोन के पास जैसे एनर्जी जाता है ना तो एलेक्ट्रोन इसको बरदास्त नहीं कर पाता कि मेरे पास इतना एनर्जी आया तो अब एलेक्ट्रोन क्या करता है अब यह एलेक्ट्रोन यहां पर नहीं तो और यह अगले वाले इस तरीके से अलेक्ट्रोन आगे जाते चला जाएगा Suppose that मान का चलो इसका जो सबसे last वाला orbit है मान का चलो सबसे last वाले orbit का energy था 1 joule कितना था? Minus 1 joule आप उससे ज्यादे energy दे दिये तो अब ये जो electron है ना अब ये electron क्या करेगा? अपने atom को छोड़ चार के भाग जाएगा किसी आदमी को तुम इतना पैसा दे दिये जो इसके salary से भी जादे था तो अपना नौकरी छोड़ के क्या होगा? वो भाग जाएगा पैसा लेकर ऐसा कुछ होता है किसके साथ? electron के साथ तो Neil Borr बोले कि देखिए बात मत कीजिए Neil Borr बोले कि देखिए इतना आगे मत जाएगे वो बोले कि कोई भी electron ground state से जो excited state में जाता है तो वो बहुत देर तक excited state में नहीं रहता वापस से कहां आएगा? घर की याद आएगी वापस से electron कहां आएगा? ground state में आएगा एक ही शर्थ है कि जितना एनर्जी लेके गया छोटू उतना एनर्जी वो क्या करेगा? loss करेगा कहा? atmosphere में अब वही एनर्जी जो loss होता है तो किस फॉर्म में loss होता है? EMW के फॉर्म मत्तब electromagnetic wave के फॉर्म में समझ में आया? तो मोटा मोटी एक बार फिर सुन लिजे हम किसी atom को energy दिये तो electron ground state से कहां चला गया? excited state में बहुत देर तक excited state में नहीं रहा फिर वापस से कहां आएगा? एक ही शर्थ है जितना energy लेके गया था उतना energy को इसको atmosphere में छोड़ना पड़ेगा अब वो energy जो release होता है बाहर किस form में release होगा? electromagnetic wave के form में यही वज़ा था जब मैंने iron dot को heat किया था तो लगतार इसमें energy जा रहा था heat energy तो iron dot का जो electron वो excited state में गया होगा फिर वापस से electron excited state से कहां आया होगा? ground state पे लेकिन एक ही शर्थ पे अपना बाकी का energy क्या किया होगा? atmosphere में loss किया होगा अब वही loss किया होगा energy किस form में निकला? EMW के form में? EMW क्या? EMW light भी तो एक wave है ना? तो यही हमको इसका color क्या दिखा? red दिखा और energy दिए violet, blue समझे रो ना? बलू, violet clear हो गया? तो इस चीज़ को ऐसा concept कौन बताया? नील बूर बताया रदर फोर्ट ना इस चीज़ को नहीं बता पायते है तो hydrogen spectrum में भी कुछ ऐसा ही है हम hydrogen को जो energy देते है बात मत कीजिए हम hydrogen को जो energy देते है तो hydrogen का electron कहां चला गया? excited state में? फिर कहां आएगा? एक ही शर्त है जितना energy लेके गया था उतना छोटू energy क्या करेगा वो? atmosphere में release करेगा और वो energy किस form में बाहर निकलेगा? और उस EMW को हम prism से पास कराएंगे तो उसमें dispersion होगा फिर उसको screen पर obtain करेंगे तो क्या बनेगा? spectrum बनेगा उसी spectrum को हम लोग क्या बोलेंगे? hydrogen spectrum पर ही लियम गस ले ले लेंगे तो अब जो spectrum बनेगा उशको क्या बोलेंगे? helium spectrum सब को समझ में आया hydrogen spectrum क्या है? लिकिन अब hydrogen spectrum बनता क्या क्या है? इसके बार हम लोग को परना तो देखो, यहान पर iron dot का colour आरण डॉट का कलर अब ना यहां पर हमको हम यहां पर आपको हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का नाम का ट्रिक बताएंगे नाम का ट्रिक का क्या होगा एल बीपी अफिर बीपी एच